हाँ हेलो दोस्तों, Rajwant Singh Mohali property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज जो आज का टॉपिक है रियल स्टेट से हटके एक मोटिवेशन के ऊपर है। मोटिवेशन क्या है कि आप कभी भी यदि आपके बुरे हालात हैं तो उनके ठीक होने का इंतज़ार ना करें, क्योंकि ये देखा जाता है ना नौ मन तेल हो और ना राधा नाचे। बुरे हालात ठीक करने के लिए हमें इंतज़ार नहीं करनी। जितने भी महान पुरुष हुए हैं, krishna जी हुए हैं, उनका जन्म ही जेल में हुआ और जब उनका पालन पोषण हुआ, जिन्होंने पालन पोषण किया वो उनके बायोलॉजिकल जो बायोलॉजिकल पेरेंट्स थे वो नहीं थे, क्योंकि उसके उनके असली पेरेंट्स तो जेल में थे। तो उनके हालात किस तरीके के होंगे यदि वो इंतज़ार करते कि मेरे हालात ठीक हो जाएं तो अब मैं कंस के साथ पंगा लूँगा या कंस के साथ मैं लड़ाई युद्ध करूँगा जो भी है, तो वो नहीं कर सकते थे। इतनी हालत होते हुए, ऐसी हालत होते हुए भी उन्होंने महाभारत में कौरवों से अपने पांडव पांडव सेना का नृत्य किया और उनको जीत की तरफ लेके गए, उनको जीत दिलाई। रामचंद्र जी की बात ले लो, <clears throat> जिस दिन कैकेयी ने ये फरमान सुना दिया कि दशरथ जी को कि आपके बेटे को अपने जंगल में जाना होगा, वनवास में, में जाना होगा चौदह साल के लिए, और मेरा बेटा राजगद्दी पर बैठेगा, तो ये उनके लिए किस तरीके का माहौल होगा। वहाँ चले गए, जंगल में गए। जंगल में जाने के बाद किस तरीके से रहे, फिर उसके बाद उनकी पत्नी का अपहरण हुआ। पत्नी का अपहरण होने के बाद राम उसके रामचंद्र जी की जो लंका के ऊपर जीत हुई, वो किस तरीके से जीत हुई। यदि रामचंद्र जी इंतज़ार करने का कहते कि मैं मेरे चौदह साल वनवास पूरे हो जाएं, मैं वापस अपने राज में जाऊंगा तो वहाँ से आके यहाँ अटैक करूँगा, तो पता नहीं पोजीशन क्या की क्या होती। उन्होंने एक दिन भी गंवाए बिना अपना काम शुरू कर दिया और बुरे हालातों को सही हालातों में तब्दील करना शुरू कर दिया। गुरु नानक देव साहब बहुत बड़े, मतलब सिख धर्म के जो सबसे बड़े गुरु हैं, उनको पता नहीं क्या क्या लोगों ने कहा, कितनी कितनी उन्होंने मुसीबतें झेली। दसवें पातशाह जो दसवें गुरु गोबिंद सिंह जी हैं, उनको पूरा परिवार उनका जो है वो सारे का सारा शहीद कर दिया गया, लेकिन वो फिर भी अपना कायम रहे अपनी बात पर। इसलिए हम आज उनको नमन करते हैं, उनके चरणों में मत्था टेकते हैं, उनको दशमेश पिता बोलते हैं। यदि वो सोचते कि मैं जब मेरे हालात ठीक होंगे तब बात करूँगे, ये करेंगे वो करेंगे, तो नहीं, किसी भी बंदे के हालात ठीक नहीं होते, ठीक करने पड़ते हैं। यदि हमें हालात ठीक करने आने चाहिए, आ, आते हैं तो ये हम कर सकते हैं, नहीं तो फिर सारी उम्र जिस तरीके की आप ज़िंदगी जीना चाहते हैं उसी तरीके की ज़िंदगी आपके गले पड़ जाती है। इन बातों का हमने बहुत ध्यान रखना है। इसके बिना भी अरस्तु, अरस्तु जो भी है, गैलीलियो, जितने भी महान मतलब खोज खोजकार हुए हैं, जिन्होंने खोजें की हैं, उन्होंने भी उनको सारे सारे का सारा समाज उनके खिलाफ था, लेकिन वो अपनी बात पर अड़े रहे। और जितनी भी बड़ी मतलब दूसरी साइंस की तरफ से खोजें की गई हैं, जिसमें जहाज़ की रचना है, जहाज़ बनाया गया, तो वो राइट ब्रदर्स को पता नहीं कितने लोगों ने उनको जाके कहा होगा कि यार ये तुम कौन से पागलपन में चल रहे हो, लेकिन उन्होंने अपने आप को काम में बिजी करके रखा, लगे रहे, लगे रहे और लगे रहने के ये मतलब उनको फल मिला कि वो लोग अपनी ज़िंदगी में जो इम्पॉसिबल था उसको पॉसिबल करके दिखा पाए। तो दोस्तों, कभी भी आपके ऊपर बुरा समय आता है, किसी तरीके का भी हो, आपके आप कुछ बड़ा काम कर रहे हो, आपके साथ कोई ऐसी मतलब घटना घट रही है कि लोग आपको अब मतलब उसमें फॉलो नहीं कर पा रहे या आपका विरोध करते हैं, तो हमें डरने की ज़रूरत नहीं है। यदि हम डर जाएंगे तो हम अपना मिशन आगे नहीं ले सकते। आप जब लोगों से हट के बात करोगे तो लोग आपका विरोध करेंगे ही करेंगे। ये बहुत बड़ी बात है। जितना भी आपका बड़ा विरोध होगा उतना ही बड़ा आपकी तरक्की का या आपकी कामयाबी का जश्न होगा। ये मत समझना कि जिस आदमी का विरोध नहीं हुआ वो आदमी आगे निकल जाएगा। वो बहुत मुश्किल होता है, बहुत कम होते हैं जो आदमी इस तरीके से आगे निकल जाते हैं। लेकिन जिस आदमी का विरोध होता है, चाहे वो कोई भी लगा लो उसमें, तो वो उस आदमी ने ही आगे निकलना होता है। सो ये मेरी किताब not mad so bad जो Punjabi में है और मोटिवेशन के ऊपर है, उसमें मेरा ये एक चैप्टर था। तो मेरा मन करा कि ये आपके साथ मैं शेयर करूं कि मैं आप इस चैप्टर का नाम ही ऐसा है, <clears throat> बुरे हालातों के ठीक होने का इंतज़ार ना करना। तो हमें बुरे हालातों का इंतज़ार ठीक होने का इंतज़ार नहीं करना, बल्कि अपने आप में आज से ही उसको लगा देना है। उसको ठीक करने में अपने आप धीरे धीरे ठीक होते जाएंगे। लेकिन यदि आप उनका इंतज़ार करोगे तो आप कहीं ना कहीं डिप्रेशन में चले जाओगे, आप कहीं ना कहीं अपने साथ गड़बड़ कर लोगे। तो गड़बड़ नहीं होने देनी, आपने अपने काम शुरू कर देना है और रिज़ल्ट देखना है। रिज़ल्ट आपका फिर बेटर होता चला जाएगा। जब आप मुसीबत में होते हो <clears throat> तो जिस मुसीबत में होते हो उसका जब हल ढूंढना शुरू करते हो तो आपका कद उस मुसीबत से बड़ा हो जाता है। और आपको पता ही है कि बड़ी चीज़ छोटी को ख़त्म कर देती है। आपका कद बड़ा हो गया, मुसीबत छोटी होगी, तो नेचुरली उसकी जो मतलब जो उसमें मुसीबत है वो छोटी है और छोटी नो ख़त्म हो जाना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दो। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर और इसके ऊपर चर्चा कर लेना। आ, कोई सवाल हो कमेंट बॉक्स में। तो मिलते हैं जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। आप अपनी आप को अपडेट करते रहो, नॉलेज आपकी बढ़ाते रहो। जब आपकी नॉलेज बढ़ जाएगी तभी आपकी असली ग्रोथ होनी शुरू होगी। बढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। मैं आपके साथ हूँ, आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप थिंकिंग प्रोसेस को अपने को बड़ा करते जाओगे, स्ट्रॉन्ग करते जाओगे। जितना बड़ा थिंकिंग प्रोसेस आपका हो जाएगा उतनी बड़ी आपकी कामयाबी हो जाएगी। Thank you very much. मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ।